आप देख रहे हैं दखल NEWS.
नापाक हरकतों से नहीं बाज आ रहा पाकिस्तान। एयरफोर्स म्यूजियम में रखी अभिनंदन की वर्दी तो चाय के विज्ञापन में कर रहा अभिनंदन का इस्तेमाल। राफेल की गायब हुई फाइल पर राहुल ने साधा मोदी पर निशाना, कहा एफआईआर हो पीएम पर। एक बार फिर मध्य प्रदेश के किसान रोए प्याज के आँसू, लागत का दाम भी नहीं मिल पा रहा। भोपाल के ईदगाह हिल्स में सनसनी, पोटली में बंधी मिली युवक की लाश। अक्षय ने लगाई खुद को आग, किया रैंप वॉक, ट्विंकल ने ट्वीट पर धमकाया। नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS. अब खबरें विस्तार से। नापाक पाकिस्तान भारतीय वायुसेना के विंग कमांडर अभिनंदन से अपनी शिकस्त को डकार नहीं पा रहा और आए दिन कुछ ना कुछ ओछी हरकत कर रहा है। आपको याद होगा कि जब विंग कमांडर भारत वापस आए तो उन्होंने वर्दी नहीं पहन रखी थी। हमारे जाबाज पायलट की वर्दी पाकिस्तानियों ने छीन ली थी और अब पाकिस्तानियों ने उस वर्दी को पाकिस्तान एयरफोर्स म्यूजियम में टांग कर उसके नीचे the war trophy लिख दिया है। पाकिस्तान कंफ्यूज है, वो भूल गया कि विनर वो नहीं अभिनंदन है, जिन्होंने पाकिस्तान में घुसकर एफ सोलह को उड़ा दिया और दहाड़ते हुए वापस भारत आ गए। पाकिस्तान अपनी छवि सुधारने के लिए यूँ कहें अपनी हार को हजम ना कर पाने में रोज एक हरकत करता है और अब पाकिस्तान ने अभिनंदन को एक कप चाय क्या पिला दी, उसे भी कैश करने से बाज नहीं आ रहा। अभिनंदन का चाय के विज्ञापन में इस्तेमाल कर रहा है, जिसमें वह पाकिस्तानी सेना की ओर से दी गई चाय पीने के बाद कहते हैं, the tea is fantastic, thank you. यह वीडियो अब दुनिया भर में वायरल हो रहा है, जबकि अभिनंदन ने भारत वापस आने के बाद बताया कि पाकिस्तान में उन्हें मेंटल टॉर्चर किया गया। वहीं अभी तक भारत पाकिस्तान के बीच जितने भी युद्ध हुए उसमें पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी। नापाक पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रहा। बार बार झूठ बोलने वाला पाकिस्तान भारत से इतना डरा हुआ है कि रोज अपनी छवि सुधारने के लिए या तो अनाप शनाप बयान देता है या घटिया स्तर के वीडियो बनाकर वायरल करता है। हाल ही में पुलवामा में भारतीय सेना के जवानों को पाक आतंकियों ने निशाना बनाया था।
भारत ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए बालकोट में हजार किलो बम गिराकर आतंकी फैक्ट्री को जमींदोज कर दिया था। फिर भी नापाक पाकिस्तान बाज नहीं आया और आसमान के रास्ते भारतीय सीमा में घुसने की हरकत की और यहां पर भी पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी। भारतीय वायुसेना के जांबाज पायलट विंग कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के वापस भागते एफ सोलह को ही उड़ा दिया था। अभिनंदन को जब इमरजेंसी एग्जिट करना पड़ा तो वो पाकिस्तान के हाथ लग गए। पाकिस्तान जब अभिनंदन को झुका नहीं पाया तो वर्तमान की बहादुरी का कायल हो गया, लेकिन अपनी कायरता को छुपाने के लिए पाकिस्तान अभिनंदन के एडिट किए हुए गलत वीडियो को वायरल करने लगा। पहले तो उसने चाय पीते हुए पाकिस्तान की तारीफ करने वाला वीडियो एडिट करके वायरल किया, फिर मीडिया की बुराई करते हुए जब इतने से पेट नहीं भरा तो किसी का डांस करता हुआ वीडियो वायरल कर दिया, जिसमें डांस करने वाले को अभिनंदन बता दिया। और अब वहां की एक चाय के विज्ञापन में विंग कमांडर का वह वीडियो चलाया जा रहा है, जिसमें वह पाकिस्तानी सेना की ओर से दी गई चाय पीने के बाद कहते हैं, the tea is fantastic, thank you. यह वीडियो अब दुनिया भर में वायरल हो रहा है।
देखो देखो,
लोगों के घरों में ताका झांकी करती हो, बदनाम कराओगी इस उम्र में।
बदनामी से डरो तुम, मैं तो इनके प्यार में मगन हूँ। हाय,
बहुत ना शुक्रिया हो तुम।
हम, मैं जरा चाय ले आऊं।
मिजाज हो चाहे जैसा, मिजाज आशना है सिर्फ टपाल दानेदार।
I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you.
टपाल दानेदार, हर लम्हे की चाह।
तपल दानेदार नाम की इस चाय की कंपनी ने यह वीडियो बनाया है। आपको बता दें कि पाकिस्तान से उड़े एफ सोलह विमान को 27 फरवरी को मार गिराने के बाद अभिनंदन का मिग 21 प्लेन पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में क्रैश हो गया था। इसके बाद पाकिस्तानी सेना ने उन्हें हिरासत में ले लिया था। इसके बाद पाकिस्तानी सेना ने अभिनंदन का एक वीडियो वायरल किया था, जिसमें उन्हें चाय पीते हुए दिखाया गया था। दरअसल इस वीडियो के जरिए पाकिस्तान दिखाना चाहता था कि उसकी सेना पेशेवर है और वह पकड़े गए सैनिकों के साथ मानवीय व्यवहार करती है, जबकि इससे पहले भारतीय सैनिकों के साथ पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा है। इसके साथ ही वह भारत को सर्जिकल स्ट्राइक रोकने और पाकिस्तान पर आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करने का दबाव बनाना चाहता था, मगर भारत की कूटनीति और अंतर्राष्ट्रीय दबाव के चलते पाकिस्तान को विंग कमांडर को भारत को सौंपना पड़ा था। पाकिस्तानी सेना ने उनके इस वीडियो को सोशल साइट्स पर साझा भी किया था। इस वीडियो में पहले पाकिस्तानी अफसर विंग कमांडर से उनके मिशन और अन्य जानकारी को लेकर सवाल पूछते हैं, जिसका विंग कमांडर दिलेरी से जवाब देते हैं। इसी पूछताछ के दौरान सेना के अफसर ने विंग कमांडर से वहां के चाय के बारे में पूछा तो उन्होंने उस चाय की तारीफ की थी।
राफेल डील में गायब हुई फ़ाइल पर सियासत अब तेज हो गई है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने राफेल डील को लेकर एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने राफेल में घोटाले का आरोप लगाते हुए कहा कि जिन्होंने फ़ाइल गायब की उन पर कार्रवाई हो और अगर मंत्रालय से फ़ाइल गायब हुई है तो कार्रवाई प्रधानमंत्री पर भी होनी चाहिए। राफेल डील से जुड़ी फ़ाइल गायब होने के अटॉर्नी जनरल के सुप्रीम कोर्ट में दिए बयान को लेकर सियासत गर्मा गई है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने सीधे प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि इस सरकार में सब गायब हो रहा है। राहुल ने कहा कि देश से फ़ाइल गायब हो रही है, दो करोड़ लोगों का रोज़गार गायब हो रहा है, डोकलाम और किसानों का पैसा गायब हो रहा है। राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि फ़ाइल से सीधे प्रधानमंत्री मोदी का भ्रष्टाचार जुड़ा है और इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीस हज़ार करोड़ रुपए अपने मित्र अनिल अंबानी की जेब में डाल दिए। फ़ाइल में यह सब था और फ़ाइल गायब हो गई। बता दें कि कांग्रेस अध्यक्ष ने पीएम मोदी पर एफआईआर दर्ज कराने की मांग की है। पाकिस्तान में कांग्रेस नेताओं के बयान प्रकाशित होने के सवाल पर राहुल ने कहा कि वहाँ के पोस्टर बॉय तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। बीजेपी ने पलटवार करते हुए कहा कि राहुल गांधी सरासर झूठ बोल रहे हैं। आरोप बेबुनियादी और शर्मिंदगी भरा है। राहुल गांधी देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करना बंद करें। बीजेपी ने कहा कि राहुल को पाकिस्तान से सर्टिफिकेट चाहिए तो खुद लाना होगा। बीजेपी ने राहुल पर तंज कसते हुए कहा कि वैसे भी इन दिनों पाक में राहुल गांधी और उनकी पार्टी के नेताओं की चर्चा खूब हो रही है। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि राहुल गांधी राफेल के प्रतिद्वंदियों के हाथों की कठपुतली बन गए हैं।
We are just saying give justice to everybody. आप न्याय की बात कर रहे हैं तो सबको दीजिए। क्लियर कट वहाँ पे प्रधानमंत्री का नाम आ रहा है। फ़ाइल में लिखा है PMO is carrying out parallel negotiations, तो उसका भी, उसकी भी इंक्वायरी कीजिए। उसके बारे में मतलब क्या कंफ्यूजन है। उसी फ़ाइल में लिखा है और हमने आपको कागज़ दिखाए हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पैरेलल नेगोशिएशन ने पैरेलल नेगोशिएशन ने राफेल की डिलीवरी शेड्यूल को रिटार्ड किया है। प्रधानमंत्री जाके कहते हैं कि भैया राफेल टाइम पे आ जाता। राफेल इसलिए टाइम पे नहीं आया क्योंकि आप अनिल अंबानी को पैसा देना चाह रहे थे। मैं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ आपको जिस पे कार्रवाई करनी है आप कीजिए, वो तो ओपन सीजन है, कीजिए, आपकी सरकार है, मगर प्राइम मिनिस्टर पे भी कीजिए। प्राइम मिनिस्टर ने स्वयं डेढ़ बजे रात को सीबीआई चीफ को हटाया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसको वापस डालो, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर फिर से हटा दिया।
तो कुछ ना कुछ तो है। आप कीजिए, जो भी इंक्वायरी करनी है आप कीजिए, सब पे कीजिए, मगर प्राइम मिनिस्टर पे जी पे भी कीजिए।
प्याज के दामों में आई गिरावट से खंडवा के किसानों में भारी रोष है। किसानों ने लागत मूल्य नहीं मिलने पर प्याज पशुओं को खाने के लिए डाल दिया है। परेशान किसान अब लोगों को फ्री में प्याज बांट रहे हैं। खंडवा के बावड़िया काजी में किसानों ने प्याज के सही दाम नहीं मिलने पर उन्हें सड़क पर फेंक दिया। फ़िलहाल प्याज तीन रुपए किलो में बिक रहा है। इससे किसानों को लागत मूल्य भी नहीं मिल पा रहा। कुछ किसानों ने तो पशुओं को खाने के लिए अपने प्याज डाल दिए। किसानों का कहना है कि वह 8 मार्च को नगर निगम के सामने प्रदर्शन करेंगे और मुफ़्त में प्याज बांटेंगे। यह पहली बार नहीं है जब मध्य प्रदेश में किसानों को ऐसा करना पड़ रहा है। ऐसा पहले भी कई बार हो चुका है कि किसानों को अपनी फ़सल का लागत मूल्य नहीं मिलने पर उन्हें फेंकना पड़ा। प्याज उत्पादक किसान सरकार के रवैये से भी बेहद खफा है। पढ़ लिख कर बेरोजगार युवाओं ने एक अनूठा प्रदर्शन किया। विश्वविद्यालय के बाहर मुख्य गेट पर केंद्र सरकार के खिलाफ एनएसयूआई के छात्रों ने अलग तरीके से विरोध किया। कोई जूतों में पॉलिश कर रहा था तो कोई शेविंग कर रहा था। मोदी सरकार पर युवाओं से झूठ बोलने का आरोप लगाया और कहा कि पाँच साल में चंद लोगों को ही रोज़गार मिला है। पढ़े लिखे इंजीनियर, डॉक्टर बेरोजगार घूम रहे हैं।
वजह यह है कि आज से पाँच वर्ष पहले जब इस देश में लोकसभा का चुनाव होने आया था तो नरेंद्र मोदी जी द्वारा यह घोषणा की गई थी कि बहुत सारी घोषणा की गई थी और सब झूठी निकली, जिसमें से एक घोषणा ये भी थी कि इस देश के रोजगार बेरोजगारों युवाओं के लिए देश में दो करोड़ से ज्यादा नौकरी भारतीय जनता पार्टी की सरकार निकालेगी। लेकिन आज पाँच वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और इन पाँच वर्षों में एक करोड़ नौकरी भी अगर इन पाँच वर्षों में केंद्र की सरकार के द्वारा नहीं निकाली गई है, जिसका नतीजा है कि आज यहाँ पर डॉक्टर की डिग्री लेकर, इंजीनियर की डिग्री लेकर, पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट की डिग्री लेकर युवा यहाँ पर आज हम लोगों ने एनएसयूआई ने सांकेतिक प्रदर्शन किया है। हमारी ये मांग है कि अगर भारतीय जनता पार्टी की ये सरकार द्वारा आचार संहिता लगने के पहले अगर रोजगार नहीं दिए जाते हैं तो युवाओं द्वारा, छात्रों द्वारा इस सरकार का बहिष्कार किया जाएगा, मोदी जी का बहिष्कार किया जाएगा।
समय ब्रेक का है। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं महिला दिवस की शुभकामनाएँ तमाम हमारी बहनों को देती हूँ और विश्वास करती हूँ कि मध्य प्रदेश में अब सरकार कांग्रेस की है और कांग्रेस की सरकार के चलते महिलाओं को उनका अधिकार अवश्य मिलेगा, ये विश्वास दिलाना चाहती हूँ। साथ ही मध्य प्रदेश सरकार महिला अत्याचार के प्रति भी जीरो टॉलरेंस रखेंगी, रखेगी। इस बात का भी मैं बहनों को विश्वास दिलाती हूँ और ढेर सारी शुभकामनाएँ देती हूँ। हमारी जो लड़ाई महिला आरक्षण बिल की चली आ रही है, जो राजीव जी का सपना अधूरा है अभी, उस और हम प्रयत्न करते रहेंगे। आदरणीय राहुल जी ने इस बात को का वचन दिया है कि कांग्रेस की सरकार केंद्र में जब आएगी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से, तो वो अवश्य महिला आरक्षण बिल पास करेंगी, जिससे कि महिलाएँ विधानसभा और लोकसभा में भी अपना अधिकार पाएं और इस देश को चलाने की जवाबदारी में अपनी भागीदारी पूर्णतः दे पाएं।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। वैसे तो नदियों को जीवन का आधार माना जाता है, वहीं नदियों के अंदर मिलने वाली कई चीजें संसाधन और रोजगार का जरिया बन गई हैं। यहाँ पाई जाने वाली एक विशेष प्रकार की घास से ग्रामीण कई तरह के घरेलू सामान बनाकर व्यापारियों को बेचकर अपनी आय का जरिया बना लिए हैं। हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के एक हिस्से से निकलकर 219 किलोमीटर का सफर तय करते हुए महानदी में मिलने वाली शिवनाथ नदी की, जो हजारों ग्रामीणों को रोजी रोटी का साधन बन रही है। यहाँ पाई जाने वाली एक विशेष प्रकार की घास इन दिनों ग्रामीणों के लिए आय का अच्छा जरिया बनी हुई है, जिसे ग्रामीण गोंदला के नाम से जाते हैं। बारह महीने में उगने वाली इस घास से चटाई बनाने के साथ कंद और आयुर्वेदिक औषधि, अगरबत्ती और हवन सामग्री बनाई जाती है। ग्रामीण दिन भर जुटकर नदी से गोंदला निकालकर इसे तेरह सौ रुपए क्विंटल की दर से व्यापारियों को बेच रहे हैं। व्यापारी खुद यह घास लेने यहाँ आते हैं। गोंदला का वैज्ञानिक नाम साइप्रस डिस्टेंस है। यह एक बारहमासी पौधा है। सुगंधित घास के रूप में और पानी को शुद्ध करने के लिए उपयोग किया जाता रहा है, जिसके लिए इत्र का उपयोग प्राचीन यूनानी चिकित्सकों में किया जाता है। जीवाणु रोधी गुणों के चलते इसे 2000 साल पहले सूडान में रहने वाले लोगों ने दांतों के क्षय को रोकने के लिए उपयोग किया था और वे आज भी इसका उपयोग करते हैं। न्याय करने वाले न्यायालय भी अब सुरक्षित नहीं है। प्रदेश में दिन प्रतिदिन आपराधिक घटनाएँ बढ़ती जा रही हैं। चोर इतने बेखौफ हैं कि दिन दहाड़े जबलपुर न्यायालय परिसर में चोरी की नीयत से घुस गए। लोगों को उन पर शक हुआ तो पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने देर न करते हुए चोरों को रंगे हाथों धर दबोचा। जबलपुर ओमती थाना अंतर्गत जिला न्यायालय में चोरी की वारदात को अंजाम देने वाले चोरों को धर दबोचा गया। चोर दिन दहाड़े चोरी करने के मकसद से न्यायालय परिसर में घुसे थे, जिनको रंगे हाथों धर दबोचा गया। बताया जा रहा है कि रजा चौक निवासी मोहम्मद सुराफ बेखौफ होकर जिला न्यायालय में लगे नलों की टोटियों को दिन दहाड़े चुरा रहा था, जबकि जिला न्यायालय में रोजाना सैकड़ों की तादाद में लोगों का आना जाना होता रहता है।
इसके बावजूद बिना किसी डर के मोहम्मद सुराफ इस चोरी की घटना को अंजाम देने में लगा हुआ था। वहीं मौके पर जब लोगों की नजर मोहम्मद सुराफ पर पड़ी तो इसकी सूचना तत्काल ओमती थाना को दी गई, जहां मौके पर पहुंची ओमती पुलिस द्वारा मोहम्मद सुराफ को चोरी हुई नलों की टोटियों के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया गया। वहीं पुलिस द्वारा मोहम्मद सुराफ से चोरी की गई और भी वारदातों को पूछताछ की जा रही है।
ये नल की टोटी चौरा मोहम्मद सोहराब को पकड़ा है, रजा चौक का रहने वाला है। ये नोजल और टोटियाँ चोरी करते हुए पकड़ा गया है। इसके विरुद्ध एफआईआर की गई है और अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। अभी रिकॉर्ड इसका चेक करवा रहे हैं, थाना हनुमान ताल को जानकारी भेजी है, उसका भी उत्तर आया नहीं है।
ईदगाह हिल्स में उस वक्त सनसनी फैल गई जब फिल्टर प्लांट के पास पोटली में एक युवक की लाश मिली। बॉडी देखकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि युवक की हत्या गला रेत कर की गई है। पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच में जुट गई है। अभी तक युवक की शिनाख्त नहीं हो पाई है। गुंडागर्दी की वारदातें दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं। जबलपुर में गुंडा टैक्स न देने पर बदमाशों ने तीन हाईवा यानी रेत के ट्रक में आग लगा दी। इतना ही नहीं, रेत कारोबारियों ने अपना डर पैदा करने के लिए बदमाशों ने हवाई फायरिंग की और वहां से भाग गए। ये हैरान कर देने वाली तस्वीरें सामने आई हैं, जहां कुछ बदमाशों ने रेत निकालने के विवाद के चलते तीन हाईवा ट्रकों में आग लगा दी। इतना ही नहीं, दो दर्जन से ज्यादा बदमाशों ने रेत कारोबारियों में डर पैदा करने के लिए हवाई फायर भी किए। देर रात हुई इस वारदात के बाद सुबह पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल की। मौके पर पुलिस को जले हुए हाईवा और गोलियों के खोखे मिले हैं। ये गुंडे रेत निकालने के लिए गुंडा टैक्स देने की मांग कर रहे थे। जब व्यापारियों ने मांग पूरी नहीं की तो बदमाशों ने रेत परिवहन करने वाले हाईवा में आग लगा दी। इस मामले में पुलिस ने प्रेम पटेल, राजकुमार पटेल, कोमल पटेल और दिनेश चौरसिया के खिलाफ नामजद रिपोर्ट दर्ज की है। यह पूरा मामला जबलपुर के शाहपुरा बेलखेड़ा थाना अंतर्गत पावला का है।
विगत रात्रि में लगभग एक बजे पावला गाँव में रेत की शासकीय ठेके की खदान है, जिसमें शिवा ठाकुर और उसके साथियों ने वहाँ जो काम करते हैं उनको बोला कि हमारी गाड़ियों को जल्दी भरो। इस बात से लेकर के इनका विवाद हुआ और विवाद में वहाँ का जो रवि ठाकुर है, रवि पटेल, उसके पावला गांव का, उसके द्वारा थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई कि उनके कुछ साथी आए, उन्होंने गाड़ियों में तोड़फोड़ की और कुछ गाड़ियों को, दो गाड़ियां जिसमें जली हैं और इनके द्वारा फायर भी करना बताया। इसमें प्रेम को, प्रेम पटेल को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। पुनः इनके विरुद्ध सख्त धाराओं में कार्रवाई की जा रही है। इनमें से कुछ बदमाश ऐसे हैं जिनके आपराधिक रिकॉर्ड हैं बेलखेड़ा थाने में, उन, उनके आपराधिक रिकॉर्ड के आधार पर भी सख्त वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
सलकनपुर मां बीजासेन मंदिर में उस वक्त भगदड़ मच गई जब अचानक सूर्य द्वार पर लाइन से बनी दुकानों में आग लग गई। प्रसिद्ध मां बीजासेन का मंदिर रेहटी के ऊंचे पहाड़ पर बना है। मंदिर में हर वक्त भक्तों का तांता लगा रहता है।
आग शॉर्ट सर्किट के कारण लगी और देखते ही देखते आग ने लगभग 15 से 20 दुकानों को अपनी चपेट में ले लिया। यह दुकानें प्रसाद, खिलौने, कंगन व अन्य खाने पीने के सामानों की थी। सभी दुकानें आग से खाक हो चुकी हैं, जिससे दुकानदारों का लाखों का नुकसान हुआ है। जब आग लगी तो फायर ब्रिगेड को इसकी सूचना दी गई, मगर ऊँची पहाड़ी और खड़ा रास्ता होने के कारण फायर ब्रिगेड की गाड़ी चढ़ नहीं पाई। इसके बाद वहाँ के स्थानीय लोगों ने शटर तोड़कर आग पर काबू पाया। तब तक कोई भी प्रशासनिक अधिकारी और पुलिस मौके पर नहीं पहुँचा था। समय ब्रेक है। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
मैं सभी मेरी प्रियजन महिला सखी संबंधी और कलीग्स को विमेंस डे पे हार्दिक शुभकामनाएँ देना चाहती हूँ। और मेरा यही आग्रह है विमेन से महिला परिजनों से कि वो हमेशा स्वस्थ रहें, सुखी रहें, खुश रहें और अपनी महिला साथियों के लिए हमेशा जागरूकता फैलाएँ।
नमस्कार, सबसे पहले आप सभी को वुमेंस डे की ढेर सारी शुभकामनाएँ। इस वुमेंस डे पर मैं भोपाल पुलिस की तरफ से आप सभी को ये संदेश देना चाहती हूँ, आप लोग सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और स्वस्थ रहें और जागरूक रहें। जहाँ भी जाएं पूरे प्रेजेंस ऑफ माइंड से जाएं। कब किस समय क्या घटना होगी, उस समय हमें कैसे रिएक्ट करना है, क्या हेल्प लेनी है, इसके लिए जागरूक रहें। हमारी मैत्री मोबाइल है जो पूरे समय पर पूरे भोपाल में गश्त करती है, पेट्रोलिंग करती है, तो आप उसकी जानकारी रखें और कभी भी कोई भी समस्या आती है आप 1090 पर कॉल करें, मैत्री मोबाइल को कॉल करें, डायल हंड्रेड को कॉल करें। बस मेरा यही संदेश है, आप लोग सुरक्षित रहें।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। फ़िल्म जगत की एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा के पति निक जोन्स ने सभी के दिलों में एक अलग ही जगह बना ली है। मशहूर कलाकार निक जोन्स और उनके ब्रदर्स की रियल लाइफ पर डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म बनाई जा रही है। इस फ़िल्म के ज़रिए तीनों जोन्स ब्रदर्स ने एक बार फिर से साथ में वापसी की है। जल्द ही दर्शकों को इनकी लाइफ पर डॉक्यूमेंट्री देखने को मौका मिलेगा।
निक जोन्स एक मशहूर कलाकार हैं और उनके शोज में बेहिसाब भीड़ देखने को मिलती है। निक अपने भाई के साथ पहले से परफॉर्म करते आ रहे हैं, हालाँकि बाद में चीजें बदल गईं। अब जोन्स ब्रदर्स की रियल लाइफ पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जा रही है। यह डॉक्यूमेंट्री अमेजॉन प्राइम वीडियो के लिए बनाई जा रही है। हॉलीवुड रिपोर्टर डॉट कॉम के मुताबिक करीब छह साल में आए बैंड के पहले सिंगल सकर के बारे में भी इस फिल्म में दिखाया जाएगा। अमेजॉन स्टूडियोज की प्रमुख जेनिफर साल्क ने फिल्म को बिहाइंड द सीन लुक बताया है। जोन्स ब्रदर्स ने कहा कि हमारे प्रशंसक दुनिया में सबसे अच्छे हैं। जोन्स ब्रदर्स के तौर पर व्यक्तिगत रूप से हमारे सफर में भी हमारे खतरों के खिलाड़ी अक्षय कुमार जिस तरह अपनी कॉमेडी से लोगों का दिल जीत लेते हैं, ठीक उसी प्रकार उनके स्टंट लोगों को रोमांचित कर देते हैं। अक्षय अपनी एक web series the end launch कर रहे हैं, जिसका अनाउंसमेंट करने के लिए उन्होंने स्टंट दिखाने के तौर पर खुद को आग लगा ली। अक्षय कुमार को खतरों का खिलाड़ी नाम से जाना जाता है। स्टंट के नाम पे वे जो भी करें वो कम है। जैसा कि आप देख सकते हैं, उन्होंने खुद को आग लगाकर उनकी लपटों के साथ रैंप वॉक करते नजर आ रहे हैं। ये सब अक्षय ने अपनी वेब सीरीज डेब्यू करने के लिए किया है। दरअसल अक्षय अमेजॉन प्राइम वीडियो के साथ द एंड नाम से एक वेब सीरीज कर रहे हैं। इसकी अनाउंसमेंट के लिए अक्षय कुमार ने इस स्टंट का सहारा लिया है। अक्षय को इस तरह रैंप पर देखकर वहाँ मौजूद लोग तालियाँ बजाते नजर आए, लेकिन उनकी पत्नी ट्विंकल खन्ना को अक्षय की यह हरकत पसंद नहीं आई। पति से धमकी भरे अंदाज में बात करते हुए ट्विंकल ने एक ट्वीट किया, क्या बकवास है, मैंने पाया कि तुमने कैसे खुद को आग लगाने का फैसला किया। घर आओ और अगर तुम बच गए तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगी। इस तरह ट्विंकल खन्ना ने अक्षय कुमार पर अपना गुस्सा निकाला। अब घर जाकर अक्की के साथ क्या हुआ होगा ये तो वही जाने। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में। कहीं जाइएगा मत, हर बार की तरह भैरन समाचार सुनाएँगे आपको जर्जर भोपाली।
नमस्कार भेरन समाचार में आपको welcome कर रहा हूँ। मैं हूँ जर्जर भोपाली और मेरे को है गर्मी में बहुत ठंड लगती है, इसलिए टोपी लगा लेता हूँ, बता रही हूँ। और भैया देश में बहुत चाँव चू मची है, कल्लन मियाँ या जरा यार इनके सबके मुँह में है ना बिरयानी डालो, थोड़ी देर तो चुप रहेंगे। मेरे खाने ने पका दिए नेताओं ने, बता रहा हूँ बहुत दर्द हो रही है। और एक उम्दा खबर बता रही हूँ, ये नितिन गडकरी है ना जो क्या कह रहे हैं, पेशाब से है ना यूरिया बनाएँगे। वो बता रहा हूँ इतना देश में उत्पादन होगा यूरिया का, विदेशों में भी सप्लाई करेंगे, बता रहा हूँ। और ये तो बहुत ही अच्छी खबर है, बता रहा हूँ। लोग क्या है बोतलों बोतलें ले लेके जाएँगे बाथरूम में, सबके बाथरूम में बोतलें भरी पड़ेंगी मिलेंगी। और फ्री का पैसा किसको बेकार लगता है, बता रही हूँ। वो बता रही हूँ सुलभ शौचालय में जाएँगे लोग, वो कहेगा भाई ऐसे मत करो, बोतल में करो, वही पैसे भी मिलेंगे, बता रहा हूँ। ये ये होने वाले हैं, बता रहा हूँ। कितना बढ़िया न्यूज़ है, है?
और ये खबर ये केजरीवाल है ना, इनको क्या है, ये कह रहा है मोदी है ना बूथ मज़बूत करने में लगा हुआ है। और मैं कह रहा हूँ सबसे पहले इन्होंने है ना ये अपनी लोकसभा कैंडिडेट इन्होंने ही तो डिक्लेयर किए, तो बूथ किसको, बूथ की चिंता किसको पड़ी है, इन्हीं को पड़ी है। और बता रहे हो हमारा जो मिल्क बूथ है ना बहुत मज़बूत है। मिल्क बूथ पे श्रीखंड मिलता है, रबड़ी मिलती है, पेड़े मिलते हैं, लस्सी मिलती है। हम तो खा खा के ये मजबूत हो गए, बता रहे हो हमारा बूथ बहुत मजबूत है। हाँ वो बता रहे हो ये ये एयर स्ट्राइक पर तो ऐसा अमृत मंथन चल लिया है देश में। और ये एयर स्ट्राइक को लेके है ना लोग सबूत मांग रहे हैं। ये जो सबूत मांग रहे हैं जो नेता बता रहे हैं, कोई कह रहा है पेड़ पे गिरा दिया, पहाड़ों पे गिरा दिया, बता रहा हूँ ये सिद्धू विद्धू है, बता रही हूँ इनको तो क्या करना चाहिए, मिराज से बाँध के ले जाओ और इनके गले में एक टांग दो वो मोबाइल, तो रिकॉर्डिंग करके है ना खुद ही ले आएँगे, तब इनको सबूत मिलेंगे, बता रहा हूँ ये। और वो अमित शाह हैं, वो भी है, वो भी काम नहीं है, वो कह रहे हैं ढाई सौ लोगों को मारा, आज तुम कहते क्या आप देखने हैं। और वो बता रहा हूँ अगर राजनीति भी करनी है तो बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर चाहिए सीटें, दो सौ बहत्तर बोलो ना, ये ऐसा तो चल लिया है, बता रहे हूँ, लगे हुए हैं अमृत मंथन करने। वो बता रही है पाकिस्तान से खबर आ रही है इन्होंने चवालीस आतंकवादियों को गिरफ्तार किया है। और मैं कह रही हूँ ये अब कहाँ से आ गए इनके पास, ये बहुत कहते थे ना हमारे पास नहीं है, हमारे पास नहीं है, अब ये कौन से बिलों से निकाल के ले आ रहे हैं। अरे आतंकवादी देश हो भैया, ये मान लो, और खुद भी परेशान हो रहे हैं, दूसरी दुनिया को परेशान कर रहे हो। हाँ बता रहा हूँ। और इंदौर है ना, ये स्वच्छता अभियान में इंदौर पहला नंबर मार दिया है इस बार, बहुत उम्दा, मध्य प्रदेश का नाम रोशन किया है। और मैं भोपाली भाइयों से कह रहा हूँ भैया ये पिच पिच करना बंद कर दो, ये कहीं भी मार देते हो यार, भोपाल पीछे रह जाता है इस चक्कर में, कहीं भी कचरा फेंक दिया, पान खा के थूक दिया, बीड़ी सिगरेट फेंक दी, ये चल के रहा बता रहा। शहर की अपने अपनी शहरों की चिंता करो, सब स्वच्छ हो जाएँगे, सभी नंबर बनाएँगे, बता रहा हूँ। हाँ तो आखिर में भैया एक शेर सुन लो, बम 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 भोले, वो आतंकवादी ठिकाने पे बरसा दो गोले, और मैं भी जा रहा हूँ बरसाने। नमस्कार।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।